दास्यन्ति सकारात्मक विचाराः भवन्तम् उत्था प्रति प्रयिष्यन्ति, नकारात्मक विचाराः च भवन्तम् अधः आनयिष्यन्ति। नमस्कार, uday india digital में आपका स्वागत है। मैं हूँ उपालय प्रजिता। हमारे प्राचीन भारत देश में कई रहस्य छिपे हुए हैं, खास तौर पर देवभूमि उत्तराखंड में तो कदम कदम पर ऐसे रहस्य मिलते हैं कि आप दांतों तले उंगली दबा ले। उत्तराखंड के इन रहस्यमय स्थानों की अपनी कहानियां हैं जो बेहद रोमांचकारी है। इन जगह पर घूमने के लिए देश और दुनिया से टूरिस्ट आते हैं, लेकिन कुछ लोगों को रहस्य के दर्शन होते हैं तो कुछ को नहीं। उत्तराखंड में ऐसा ही एक ताल है जहां परियां नहाने के लिए आती हैं। सुनकर शायद आपको अजीब लगेगा, लेकिन ये एकदम सही है। ये ताल बेहद खूबसूरत है। कहा जाता है कि इस जगह पर परियों का निवास है। यह ताल नैनीताल से करीब 25 किलोमीटर दूर है। यहाँ परियों का निवास होने के कारण इस ताल को परी ताल कहते हैं। नैनीताल से थोड़ी दूर स्थित चाफी गांव से करीब 3 किलोमीटर दूर ये ताल है। इस ताल तक पहुंचने के लिए पैदल चलकर ट्रैकिंग करते हुए जाना होता है। परी ताल तक पहुंचने का रास्ता बेहद दुर्गम है। यह रास्ता बेहद रोमांचक और खतरों से भरा हुआ है। चाफी गांव पहुंचने के बाद परी ताल तक पहुंचने के लिए कलसा नदी को पार करना होता है, जो कि बेहद कठिन है, क्योंकि कलसा नदी में बड़े-बड़े पत्थर हैं जो कि बेहद फिसलन भरी होते हैं। जरा भी असावधानी होने पर तेज गति से बहते नदी में बहता खतरनाक हो जाता है। परी ताल जाने के लिए भवाली भीमताल के बीच खुटानी से मुक्तेश्वर की ओर जाना पड़ता है। यहाँ चाफी गांव से पैदल रास्ता कटकर निकलता है। यहाँ रास्ते में एक पुल भी है जो अंग्रेजों के ज़माने का है। इस स्थान पर इंसान बहुत कम आते हैं, जिसके कारण इसकी खूबसूरती बरकरार है। कहा जाता है कि पूर्णिमा के दिन इस ताल में परियां नहाने के लिए आते हैं। ताल के आसपास कुछ काली चट्टानें हैं, इन्हें शिलाजीत युक्त चट्टान माना जाता है। ताल से सटा एक खूबसूरत झरना भी है।
इस ताल की असल गहराई किसी को नहीं पता है। स्थानीय लोग यहाँ नहाने और डुबकी लगाने से परहेज करते हैं। कई लोगों ने यहाँ परियों को निकलते हुए देखा है। रहस्यमय लोक कथाओं के कारण इस ताल को शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि यहाँ देवलोक से आई हुई परियां स्नान करती हैं। चाफी गांव के बुजुर्गों ने कई बार इस झील से परियों को निकलते हुए देखा है। एक कथा के अनुसार पुराने ज़माने में काठगोदाम के में लकड़ियों के गोदाम हुआ करते थे, जिनसे नदी के रास्ते लकड़ियाँ भेजी जाती थी। ये काफ़ी फ़ायदेमंद कारोबार था। इन लकड़ियों को सुरक्षित पहुंचाने के लिए बकरी का बलि दी जाती थी। लेकिन एक बार एक ठेकेदार ने ये परंपरा निभाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद उसके पाँच हजार कीमती लकड़ी के लट्टे गायब हो गए। बाद में जब उसने बलि अर्पित की तो उसे अपनी कीमती लकड़ी इसी परिताल के पास वापस मिल गई थी। परिताल बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन इसकी गहराई बहुत ज़्यादा है। इस झील के आसपास काले रंग की शिलाजीत युक्त चट्टानें हैं। यहाँ प्रति वर्ष जनवरी फरवरी में भारी संख्या में लंगूर आते हैं, जो शिलाजीत वाली चट्टानों से चिपक कर उसे खाते हैं। परिताल के बहुत बड़ा ना होने के बावजूद उसके रहस्यमय कथाएं और रोमांचक भौगोलिक परिस्थितियां उसे बेहद सुंदर बना देती है। इस ताल की प्राकृतिक सुंदरता लाजवाब है। इस ताल के ऊपर एक झरना है, जिसका पानी परी ताल में भंवर बनाता है। उसकी वजह से डूबने का खतरा लगातार बना रहता है। ये तला तालाब के आसपास इतने घने पेड़े हैं कि बिल्कुल पास पहुंचने पर भी ये ताल दिखाई नहीं देता है, क्योंकि घने पेड़ पौधे की वजह से ये ताल छिपा हुआ रहता है। इस तालाब के आसपास लगातार रहस्यमय गतिविधियां होती रहती है, जिसके वजह से रात को यहाँ कोई रुकता नहीं। uday india पर मेरे खास कार्यक्रम भारतीय चेतना में मैं आपको इसी प्रकार प्राचीन भारतीय विरासत स्थलों के बारे में बताती रहूँगी। यदि आपको मेरा ये विशेष कार्यक्रम पसंद पसंद आता है तो इसे शेयर करके दूसरों तक भी जरूर पहुंचाए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।